दोस्तों 11 मार्च 2022 को एक बड़ी फिल्म रिलीज हुई थी राधेश्याम, और एक छोटी फिल्म रिलीज हुई थी दी कश्मीर फाइल। अब हुआ यह था, रिलीज के बाद पता चला कि भाई राधेश्याम तो बड़ी सिर्फ दिखने में है, बाकी कंटेंट वाइज और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन वाइज बड़ी फिल्म तो दी कश्मीर फाइल निकल के आई। तो अब हुआ यह है, विवेक अग्निहोत्री ने एक बार फिर से Prabhas से पंगा लेने की ठान ली है। 28 सितंबर को Salaar का पार्ट वन रिलीज हो रहा है और उसी दिन विवेक अग्निहोत्री एक बार फिर से Prabhas का सामना करने के लिए तैयार है। The vaccine war नाम की फिल्म विवेक अग्निहोत्री ने एक दिन पहले ही यानी कि कल ही इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया, इसकी ऑफिशियल रिलीज डेट हमारे सामने रख दी, जो कि वो पहले से तय ही थी, लेकिन कल इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गया। लेकिन मुझे लगता है कि अब इसकी बार, अब की बार विवेक अग्निहोत्री थोड़ा ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंस हो गए हैं, क्योंकि दोस्तों दिक्कत क्या है, देखिए वैक्सीन वॉर फिल्म बुरी नहीं होगी, content wise story wise film एकदम यूनिक लग रही है, क्योंकि जो कोरोना काल में जो वैक्सीनेशन के मामले में जो भी कुछ हुआ था, किस तरह से वैक्सीन बनी थी, तो वही सब हमें दिखाया जाएगा कि भाई किस तरह से कोरोना भारत में आया और वैक्सीन बनाने के लिए क्या-क्या मेहनत करनी पड़ी थी हमारे साइंटिस्टों को और हमारे जो भी प्रधानमंत्री है या फिर देश के जो जितने भी नेता है, आरोग्य मंत्री है, जिसको मतलब कि जिस तरह से पूरा सिनारियो क्रिएट हुआ था, जो सीन क्रिएट हुआ था, वो इस फिल्म में हमें दिखाई जाएगी। मतलब कि जो भी सच्चाई थी ना, वो कहीं ना कहीं इस फिल्म में हमारे सामने रखी जाएगी। तो यूनिक है इसका कॉन्सेप्ट, यूनिक होगी इसकी स्टोरी। लेकिन पब्लिक को क्या चाहिए तो कि आज के दिन यानी कि अभी जो सिनारियो है O M G two versus Gadar two आप देख ही रहे हो। मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि वैक्सीन वॉर फिल्म फ्लॉप जाएगी, लेकिन जो कलेक्शन, जो रिस्पॉन्स सोलो फिल्म रिलीज में मिलता ना, वो Salaar के सामने नहीं मिलेगा। यही हाल हुआ है ओ एम जी टू का। गदर टू में भले स्टोरी नहीं है, लेकिन एक्शन, डायलॉग्स, सन्नी पाजी की एक्टिंग, तो बस पब्लिक को मसाला चाहिए, स्टोरी नहीं चाहिए। अभी देखकर मुझे ऐसा लगा, अभी का जो सीन है वो देखकर मुझे ऐसा लगा कि पब्लिक को स्टोरी से कुछ भी लेना देना नहीं है, बस अपना हीरो है स्क्रीन पर, दुश्मन को वो फाड़ रहा है, हमारा हीरो दुश्मन के सामने जीत रहा है, अच्छी अच्छी डायलॉग बाजी कर रहा है, ज़बरदस्त एक्शन कर रहा है, गोलीबारी कर रहा है, बस स्टोरी से पब्लिक को कुछ लेना देना नहीं है। तो यही Salaar के साथ होगा। Salaar में भर भर के डायलॉग्स होंगे, क्योंकि फिल्म प्रशांत नील की है, तो हमें पता ही है भाई के जी एफ वन, के जी एफ टू देखी है, तो इस हिसाब से प्रशांत नील की फिल्म है, भर भर के डायलॉग हो गए, भर भर के एक्शन सीन हो गए, हमारा हीरो कईयों को पर्दे पर धराशाही करते दिखाया जाएगा। तो पब्लिक को बस तालियां और सीटियाँ पीटनी है। हाँ, एक वर्ग ऐसा भी होगा जिसे यूनिक देखना होगा, जिसे कुछ अच्छा देखना होगा, वो लोग डेफिनेटली वैक्सीन वॉर देखने जाएंगे, फिल्म सुपरहिट भी होगी, लेकिन जो कलेक्शन सोलो फिल्म में मिलता वो कलेक्शन Salaar के साथ डेफिनेटली नहीं मिलेगा। बाकी फिल्म की स्टोरी तो मैंने जैसे आपको बोला यूनिक होगी, अच्छी होगी, देखने लायक होगी, समझने लायक होगी, लेकिन Salaar के साथ भिड़ने का कोई मतलब नहीं है। मुझे लगता है कि एक स्टेटमेंट भी शायद दिया था, मुझे याद नहीं है, लेकिन विवेक अग्निहोत्री ने स्टेटमेंट दिया था कि भाई कश्मीर फाइल जब मैंने रिलीज़ की तब सामने Prabhas की ही फिल्म राधेश्याम थी, तो आपको पता ही है राधेश्याम तो हिट हो, फ्लॉप हो गई। तो इसी वजह से एक बार फिर से Prabhas की फिल्म मेरे, मेरी फिल्म के सामने खड़ी है और इसी बार मतलब कि कुछ ऐसा कहा था, तो इस बार थोड़ा और कॉन्फिडेंस लग रहे हैं विवेक अग्निहोत्री। देखते हैं दोस्त, दोनों फिल्म रिलीज होती है तो क्या कुछ रिएक्शन रिव्यू निकल के आते हैं। बाकी अभी इस फिल्म को Salaar के साथ रिलीज़ करना मुझे लगता है कि ये थोड़ी और कॉन्फिडेंस जैसी बात हो गई। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। धन्यवाद।